अस्सलाम वालेकुम। आज अस्सलाम वालेकुम। आज हम न्यू चैप्टर स्टार्ट करने लगे हैं और इस चैप्टर का नाम है the smaller lophotrochozoa phyla और ये चैप्टर है chapter number ten from Miller and Harley. तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे evolutionary perspective of Lophotrochozoa phyla. इसमें बेसिकली हम बात करेंगे कि एवोल्यूशनरी पॉइंट ऑफ व्यू से एवोल्यूशनरी ट्री डायग्राम में ये phyla जो है ये कहाँ पे एग्जिस्ट करता है, या ऐसे chararcteristics को डिस्टिंग्विश डिस्कस ऐसे chararcteristics की बात करेंगे जो कि इस phylum को बाकी phylum से डिस्टिंग्विश करते हैं। और सेकेंड नंबर पे हम introduction डिस्कस करेंगे इन इस phyla का introduction of lophotrochozoan phyla और इसको lophotrochozoa phyla क्यों कहा जाता है, तो इन चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं with evolutionary perspective. Evolutionary perspective में सबसे जो पहला पॉइंट है ये हम बहुत दफ़ा डिस्कस कर चुके हैं। बहुत से ज़ूलॉजिस्ट जो हैं वो कहते हैं कि एनिमल लीनेज जो है ये मोनोफाइलेटिक होती है। फॉर एग्जांपल ये कोई भी एवोल्यूशनरी ट्री डायग्राम है, कोई भी एनिमल लीनेज है, तो आप देखें कि इसमें सबसे पहले रूट पे प्रेजेंट है फॉर एग्जांपल कोई भी एंसेस्टर, ठीक है। तो अब इस एवोल्यूशनरी ट्री डायग्राम से जितने भी फर्दर लीनेजेस, जितने भी ग्रुप राइज करेंगे एनिमल्स के, वो सारे के सारे एक्चुअल में इस एक एंसेस्टर से बिलोंग करते हैं। यही बिल्कुल कहना है ज़ूलॉजिस्ट का, बहुत सारे ज़ूलॉजिस्ट का यही कहना है। लेकिन क्योंकि एक ज़ूलॉजिस्ट का पॉइंट ऑफ व्यू होता है, दूसरे उससे डिसएग्री करते हैं, तो सिमिलर केस जो है ये यहाँ पे भी है। यहाँ पे भी कुछ ज़ूलॉजिस्ट का ये मानना है, जबकि कुछ जो है वो डिसएग्री करते हैं। लेकिन अब इस डिसएग्रीमेंट के बीच जो है वो उस पर एग्री करते जा रहे हैं, ये डिसएग्रीमेंट जो है वो सेटल होता जा रहा है। जो बहुत सारे ज़ूलॉजिस्ट हैं वो इसको इस पर एग्री करना शुरू हो गया कि हाँ भाई एनिमल जो phylums हैं, जो एनिमल ग्रुप्स हैं, डिफरेंट जितने भी एनिमल ग्रुप्स हैं वो आपस में किसी ना किसी पॉइंट पे एक दूसरे के साथ ज़रूर रिलेटेड हैं, they belong to single ancestor, ठीक है। अब ये क्यों हुआ है, ये आपस में एग्री क्यों हुए हैं, तो ये दो एविडेंसेस के बेस पे हुए हैं। सबसे पहला एविडेंस है कि morphological evidence and the other one is molecular evidence. अब सबसे पहले अगर हम मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस की बात करें तो जब भी हम किसी एनिमल को, किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को इवन के देखते हैं तो हम देखते हैं कि उसकी फ़िज़िकल अपीयरेंस कैसी है, ठीक है। उसके अलावा हम सेकेंड नंबर पे उसकी जो भी सेल्स होती हैं उनकी बात करते हैं, ठीक है, कि इनके सेलुलर स्ट्रक्चर्स की शेप कैसी है, ठीक है। तो अब जब हम किसी भी एनिमल, दो एनिमल्स हैं उनको आपस में रिलेशन शो करवाना चाहते हैं तो हम सबसे पहले उनकी मॉर्फोलॉजिकल शेप, जो उनकी मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस को देखेंगे ना, कि एक देखेंगे कि वो एक्सटर्नल उनकी शेप कैसी है, उसके अलावा उनकी डिफरेंट बॉडी सेल्स की शेप कैसी है, ठीक है, are they related और नॉट, उनकी शेप सिमिलर है या नहीं है। यहाँ पे मैं एग्जांपल कोट करना चाहूँगी स्पॉन्जेस और क्वानोफ्लैजिलेट्स की। आपको पता है कि स्पॉन्जेस जो होते हैं ये मल्टी सेलुलर होते हैं, ठीक है, एंड क्वानोफ्लैजिलेट्स होते हैं ये belong to protozoans, protist, unicellular हैं।
लेकिन फिर भी आप देखिए कि इनके कॉलर सेल्स जो होते हैं स्पॉन्जेस की, इनकी शेप को आप देखें और यहाँ पे इनके कॉलर जो है माइक्रोविलाई, कॉलर ऑफ माइक्रोविलाई को देखें तो इन दोनों की शेप जो है वो बिल्कुल सिमिलर है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि they are related to one and other, कहीं ना कहीं इनका आपस में कोई ना कोई रिलेशनशिप ज़रूर है। उसके अलावा जब आपको मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस मिल जाए, मिल गया तो सेकेंड नंबर पे आप देख सकते हैं कि उनके मॉलिकुलर जो है वो डिफरेंट मॉलिक्यूल्स लाइक डीएनए है, आरएनए है, तो इनकी जो सीक्वेंसेस हैं डीएनए और आरएनए की दोनों एनिमल्स की वो आपस में किस हद तक मिलती हैं, आर दे रिलेट, कितनी एक दूसरे के साथ सीक्वेंसेस जो हैं वो मिलती हैं या नहीं मिलती। तो ये दोनों जो चीज़ें हैं मॉर्फोलॉजिकल एविडेंस और मॉलिक्यूलर एविडेंस को देखते हुए अब जो है वो बहुत सारे जो zoologist हैं वो इस चीज़ पे एग्री करते हैं कि yes the animal lineages, animal kingdom are monophyletic, all the animals are related to one another, they belong to single ancestor, ठीक है। अब सेकंड पॉइंट है कि तीन मेजर क्लेड्स जो होते हैं, तीन मेजर ग्रुप्स जो हैं वो एनिमल किंगडम के अ, तीन मेजर क्लेड्स जो एनिमल किंगडम के bilaterally सिमेट्रिकल हैं। इनमें सबसे पहला है lophotrochozoa, जिसको हम इस चैप्टर में डिस्कस करेंगे, और सेकंड नंबर पे है एक्डाइसोजोआ और थर्ड नंबर पे है ड्यूटेरोस्टोमिया। अब आप इस डायग्राम को ज़रा देखें तो इसमें सबसे पहले आपको प्रोटिस्ट्स नज़र आते हैं, ठीक है, यूनिसेलुलर हैं। सेकेंड नंबर पे आपको बेसल phyla नज़र आते हैं, जिसमें हम जिनको हमने पिछले चैप्टर में डिटेल से डिस्कस किया था। इसमें फाइव phylums आ जाते हैं, तीन इसमें वेल नाउन होते हैं। सबसे पहले प्रोटिस्ट्स हैं, नाइडीरिया phylum, नाइडीरिया phylum टेनोफोरा, और दो इसमें लेसर नाउन बेसल phyla आ जाते हैं, phylum प्लेकोजोआ एंड phylum जो है वो एसिलोमॉर्फा। अब ये जो है ये सारे के सारे रेडियल सिमेट्री शो करते हैं और अगले जो हैं ये bilaterally सिमेट्रिकल होते हैं, lophotrochozoa, एक्डाइसोजोआ एंड ड्यूटेरोस्टोमिया, ठीक है। अब नेक्स्ट ऐसे chararcteristics की बात करते हैं जो कि लोफोट्रोकोजोन्स को बाकी एनिमल से डिस्टिंग्विश करते हैं। सबसे पहला करेक्टर है triploblastic. ये triploblastic होते हैं, थ्री की three germ layers, endoderm, ectoderm and mesoderm जो है वो इनकी बॉडी बनाती हैं, इनकी बॉडी के फॉर्मेशन में इन्वॉल्व होते हैं। सेकेंड नंबर पे जो है वो है bilateral, bilateral symmetry. अब bilateral symmetry की हम पहले ही बात कर चुके हैं कि लोफोट्रोकोजोन्स जो हैं दे पोजेस bilateral symmetry, बल्कि लोफोट्रोकोजोन्स के साथ साथ ये तीनों जो क्लेड्स हैं, ग्रुप्स हैं, ये तीनों के तीनों जो हैं ये bilaterally सिमेट्रिकल होते हैं और दूसरे साथ में ये तीनों के तीनों triploblastic होते हैं। थर्ड नंबर पे जो है वो है protostomes. अब जो है ये दोनों अगर हम प्रोटो पैटर्न ऑफ डेवलपमेंट की बेस पे कि किस फॉर्म में एम्ब्रियो जो है वो डेवलप करता है, तो उसकी बेस पे दो एनिमल्स को जो है वो दो कैटेगरीज में डिवाइड किया जाता है। एक होते हैं deutrostomes और सेकेंड नंबर पे होते हैं protostomes. अब जो lophotrochozoa और एक्डाइसियोजोआ है ना, ये protostomes हैं और जो ये ड्यूटेरोस्टोमिया है ये deutrostomes होते हैं, ठीक है। अब हम अभी हम डिस-, डिटेल में डिस्कस करेंगे थोड़ी देर में कि protostomes और deuterostomes क्या होते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि protostomes ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनमें माउथ जो होता है ना एनिमल्स का, वो जो, अ, ब्लास्टोपोर होता है, अ, एम्ब्रियो की पहली जो ओपनिंग होती है ना एक्सटर्नल, वो जो है वो blastopore develops into a mouth. तो मतलब इनमें माउथ जो होता है वो पहले डेवलप करता है, एनस बाद में डेवलप करता है, और इसके से उल्टा जो होता है वो बिल्कुल deuterostomes में होता है। फोर्थ नंबर पे ऐसा करेक्टर्स हैं दो जो कि लोफोट्रोकोजोन्स को बाकी phylums जितने भी हैं उन सबसे अलग कर देते हैं, सेपरेट कर देते हैं। सबसे पहले trochophore larva इनमें पाया जाता है, या फिर इनमें lophophore एक ऐसा फीडिंग स्ट्रक्चर है जो कि इनके जो जितने भी ग्रुप्स हैं, जितने भी phylums हैं उनमें पाया जाता है। तो ये दो ऐसे chararcteristics हैं जो कि या तो इनमें lophotrochozoa या तो इनमें trochophore larva पाया जाएगा जितने भी lophotrochozoa phyla में आएंगे, या फिर उनके पास lophophore, अ, फीडिंग स्ट्रक्चर पाया जाएगा। तो इनको भी हम आगे डिटेल में डिस्कस करते हैं कि ये दोनों क्या होते हैं। इसमें, अ, जो lophotrochozoa है इसमें फाइव phylums पाए जाते हैं। वेल नाउन है Platyhelminthes, Rotifera, Nemertea, Mollusca and Annelida. उसके बाद फर्दर इनकी भी, अ, इनको भी सेपरेट लाइक डिवाइड किया गया है। कुछ में trochophore larva पाया जाता है और कुछ में lophophore फीडिंग स्ट्रक्चर पाया जाता है। नेक्स्ट जो है, अगर आप ये डायग्राम देखें तो इससे आप एनिमल डाय जितने भी मल्टी सेलुलर एनिमल्स हैं वो यहाँ पे पाए जाते हैं। आप देखिए यहाँ पे स्पॉन्जेस हैं, ठीक है। आप बेसिकली इसका मकसद है कि हम, हमें रिवाइज हो जाए जो हमने अभी चीज़ें थोड़ी सी डिस्कस की हैं। ये जो है ये मोनोब्लास्ट होते हैं, हमने पिछले चैप्टर में डिस्कस किए। उसके अलावा ये डिप्लोब्लास्टिक हैं फर्दर, जिनको भी हमने पिछले चैप्टर में पढ़ा, टेनोफोरा है, प्लेकोजोन है, नाइडेरियंस है, ठीक है। उसके बाद इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे protostomes को, जिसमें लोफोट्रोकोजोन्स आ जाते हैं, उसके अलावा एक्डाइस्कोजोन्स आ जाते हैं। और हम इस चैप्टर में बात करेंगे लोफोट्रोकोजोन्स की, जो कि क्या है, जो कि bilateral symmetry शो करते हैं, triploblastic होते हैं। उसके अलावा bilateral symmetry और triploblastic अगले deuterostomes भी होते हैं, जिनमें ड्यूटेरोस्टोमिया, अ, जो है वो क्लेड आ जाता है, जिसमें कुछ इनवर्टिब्रेट्स भी होते हैं जैसे इकाइनोडर्म्स हैं, और कुछ वर्टिब्रेट्स भी हैं जैसे कि आपको नज़र आते हैं कॉर्डेट्स, ठीक है।
तो अब बात करते हैं protostomes और deuterostomes की। पैटर्न ऑफ डेवलपमेंट की बेस पे एनिमल्स को टू टाइप्स में डिवाइड किया जाता है। एक को कहते हैं protostomes और दूसरे को deuterostomes। Protostomes ऐसे एनिमल्स होते हैं जिनमें जो ब्लास्टोपोर है, blastopore is basically opening of embryo, ठीक है, जिसके थ्रू एनिमल जो है वो एम्ब्रियो जो होता है वो आउटर इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्ट करता है। तो ब्लास्टोपोर जो होता है protostomes के केस में माउथ में डेवलप कर जाता है, मतलब ब्ला-, पहले जो है इनमें माउथ बनता है, माउथ की डेवलपमेंट होती है, क्योंकि ब्लास्टोपोर डायरेक्ट ही माउथ बना रहा होता है और उसमें वो डेवलप कर जाता है।
लेकिन जो एनस है वो एक सेपरेट ओपनिंग के तौर पे अलहदा बनता है, ठीक है, डेवलप करता है। तो protostomes उन एनिमल्स को कहा जाता है। और deutrostomes बिल्कुल इनके मुख्तलिफ होते हैं, डिफरेंट होते हैं। इनमें क्या होता है कि वही ब्लास्टोपोर जो है, वही ओपनिंग ऑफ एम्ब्रियो जो है, ये डेवलप्स इनटू ए एनस, और उसके बाद जो माउथ है वो एक सेपरेट ओपनिंग के तौर पे बनता है। तो इन एनिमल्स को कहते हैं deutrostomes एनिमल्स। अब इनमें ना protostomes और ड्यूटेरोस्टोम एनिमल्स में क्लीवेज का भी डिफरेंस होता है। लाइक जो protostomes एनिमल्स होते हैं इनमें जो क्लीवेज होती है, डिवीजन ऑफ सेल्स होती है, वो स्पाइरल होती है। और जो deutrostomes होते हैं इनमें क्लीवेज जो होती है वो radial cleavage होती है। spiral cleavage ऐसी क्लीवेज होती है जिसमें जो एनिमल जो सेल्स होते हैं, लाइक सेल्स की डिवीजन हो रही है तो सेल्स जो होते हैं वो 90 डिग्री पे बिल्कुल नहीं होते, बिल्कुल एक सेल के ऊपर दूसरा सेल डेवलप नहीं करता, बल्कि इनमें सेल्स जो होते हैं वो हल्के से ट्विस्ट किए हुए होते हैं। जबकि radial cleavage में क्या होता है कि सेल्स बिल्कुल 90 डिग्री पे एक दूसरे के ऊपर, एक सेल है जैसे एक एप्पल है उसके ऊपर एक एप्पल रख दें, ठीक है, बिल्कुल इस तरीके से, ठीक है। तो इस तरह से सेल्स बिल्कुल एक दूसरे के ऊपर 90 डिग्री के ऊपर एक दूसरे के बिल्कुल ऊपर मौजूद होते हैं, ठीक है। और स्पाइरल के केस में हल्के से ट्विस्ट किए होते हैं। तो ये spiral cleavage होती है protostomes के केस में, और एनिमल्स जो होते हैं वो डिवाइड करते हैं radially in the case of deuterostomes animals. तो ये है deutrostomes और protostomes एनिमल्स में डिफरेंस। अब बात करते हैं कि लोफोट्रोकोजोन्स को लोफोट्रोकोजोन्स क्यों कहा जाता है। इनको दो ग्रुप्स में डिवाइड किया गया है, एक को कहते हैं ट्रोकोजोआ और दूसरे को कहते हैं लोफोफोरेटा। अब जो ट्रोकोजोआ में मेंबर हैं वो ऐसे एनिमल्स होंगे, ऐसे phylums इसमें आएंगे जिनके पास trochophore larva मौजूद होता है। तो ट्रोकोजोन्स के पास trochophore larva मौजूद होता है। अब trochophore larva क्या होता है? ये एक स्फेरिकल शेप का पेयर की तरह, नाशपाती की तरह एक फ्री स्विमिंग लार्वा होता है और ये स्मॉल है, इसका कोई शक, इसकी कोई कलर नहीं होता, ट्रांसलूसेंट होता है, फ्री स्विमिंग लार्वा है। अब ये स्विमिंग करता कैसे है? तो स्विमिंग करने के लिए इसके पास सीलिया मौजूद होते हैं। आप देख सकते हैं कि दरमियान में बैंड ऑफ सीलिया इसका मौजूद है पूरा। इसकी जो ये रिंग ऑफ सीलिया, इसके हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स, इसके ring of hair like structures इसके अराउंड जो है वो मौजूद होते हैं बॉडी के मिडल में। और ये जो है ये सीलिया जो है ये क्या करते हैं कि ये एनिमल को धकेलते हैं वाटर में, इस लार्वा को वाटर में धकेलते हैं और इस तरह ये लार्वा जो है ये फ्री स्विमिंग करता है, ठीक है। तो इन बैंड ऑफ सीलिया की मदद से ये फ्री स्विमिंग करता है। तो ऐसे एनिमल्स जिनके पास और इन जो है स्ट्रक्चर्स को, इन बैंड ऑफ सीलिया को कहते हैं प्रोटोट्रोच। और ये जिन एनिमल्स के पास, जिन phylums के पास ये मौजूद होता है trochophore larva, उनमें दो ग्रुप्स आ जाते हैं, एक है मोलस्का और दूसरा है एनिलिडा। तो इनके पास trochophore larva मौजूद होता है।
अब नेक्स्ट बात करते हैं लोफोफोरेटा ग्रुप की। तो लोफोफोरेटा ग्रुप में ऐसे एनिमल्स आ जाते हैं जिनके पास lophophore स्ट्रक्चर मौजूद होता है। अब lophophore क्या होता है? Lophophore एक टेंटिकल्स होते हैं जो कि इनके माउथ के अराउंड मौजूद होते हैं। तो और ये टेंटिकल्स जो हैं इनके ऊपर हेयर लाइक स्ट्रक्चर मौजूद होते हैं छोटे छोटे, और ये सीलिया होते हैं हेयर लाइक स्ट्रक्चर। तो ये सिलिएटेड टेंटिकल्स इनके माउथ के अराउंड जो है वो मौजूद होते हैं लोफोट्रोकोजोन्स के, तो इनको कहते हैं lophophore टेंटिकल्स। अब ये lophophore टेंटिकल्स करते क्या हैं? ये क्या करेंगे, ये टेंटिकल्स होंगे सिलिएटेड, ये टेंटिकल्स है ना, ये वाटर में जाएंगे तो वाटर करंट्स पैदा करेंगे। अब जिसके थ्रू टेंटिकल्स जो हैं वो जो भी फूड होगी, फूड मटेरियल है, प्रे है, ठीक है, उसको ले के आएंगे, उसको पकड़ के लाएंगे। और फिर सीलिया का काम क्या होगा कि वो माउथ की तरफ उस फूड को ड्रॉ करेगा। तो ये जो है सिलिएटेड टेंटिकल्स का काम होता है फीडिंग में। एक्चुअली इनका जो आ, आ, काम है, फंक्शन है, वो ये है कि ये फीडिंग में हेल्प करते हैं। तो इस ग्रुप में लोफोफोरेटा में जितने भी एनिमल्स होंगे उनके पास lophophore मौजूद होता है। और लोफोफोरेटा में जो ग्रुप्स पाए जाते हैं उनमें आ जाते हैं Platyhelminthes, फोरोनीडा, एंटोप्रोक्टा, उसके बाद ब्रायोजोआ एंड ब्रैकियोपोडा।
तो अब देख लेते हैं कैसे कौन कौन से phylums एंड ग्रुप्स हैं जिन जो कि lophotrochozoa phylums में आ जाते हैं। तो इसमें कुछ जैसे मैंने पहले बात की, इसमें कुछ लोफोट्रोक लोफोफोरेटा से बिलोंग करते हैं और कुछ ट्रोकोजोन से। जैसे लोफोफोरेटा से जो बिलोंग करते हैं जिनके पास lophophore स्ट्रक्चर है उनमें Platyhelminthes, Rotifera, Bryozoa, Brachiopoda and Phoronida आ जाते हैं। और दूसरी तरफ जो है जिनके पास trochophore larva पाया जाता है उनमें एनिलिडा, mollusca और निमर्टिया, ये सारे उसमें आ जाते हैं।